नमस्कार, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel Karamveer में। आज मैं आपको ट्रिपल सी का एक सवाल हल करके बताऊंगा। उससे पहले बता दूं, मैं यदि आप मेरे वीडियो पे नए हैं तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबा दें, ऑल पर क्लिक करें। जैसे ही मैं नया वीडियो बनाऊंगा उसका अपडेट आपको तुरंत मिल जाएगा। तो इस सवाल की में खा, कुछ खास चीज़ें ये है कि इसका एक ऑथर का नाम इसमें नहीं है और दूसरा जो इसका जो कॉल नंबर है वो फेज रिलेशन जो दशा संबंध या जिसे विषय संबंध कहे उसके ऊपर उससे संबंधित है। हालांकि इस तरह के जो कैटलॉगिंग सवाल बहुत बहुत ही कम परीक्षा में आते हैं और ये प्रैक्टिस में, लेकिन हमारी किताब के अंदर एक इस तरह का उदाहरण है तो मैंने सोचा क्यों नहीं इन्हें हम हल कर देते हैं। किताब का टाइटल है sociometric research, edited by W E Serris, L W Fulhofer, London Pergamon Press 1993। इसमें ऑथर का नाम है नहीं, एडिटर है। अदर इंफॉर्मेशन कॉल नंबर है Y O B B capital two eight colon F. Y sociology का समाजशास्त्र का है, ओ बी इसका जो फेज रिलेशन है जो बाईस का है, और बी कैपिटल गणित का, और बी ट्वेंटी एट जो कॉम्पिटिटिव वेरिएबल्स होते हैं गणित में उसका, और जो एफ है पीछे जो स्मॉल एफ वो है जो इन्वेस्टिगेशन होता है, जो जो जिसको जांच या गहन अन्वेषण के लिए page page number two point four, two point six, five और सिक्स पे आपको ये चीज़ें मिल जाएगी। और अब आप फेज रिलेशन देखना चाहते हैं तो किताब के पेज, कॉलन किताब के पेज नंबर 2.26 पे आपको 26 28 तक आपको उसमें मिल जाएंगे। कॉलन एक्सेस नंबर की बात करें फाइव सिक्स ट्रिपल वन और पेज नंबर भी दे रखे हैं, लेकिन ट्रिपल सी में पेज नंबर का कोई जिक्र नहीं करते। अब इसकी हम मेन एंट्री बनाएंगे तो इस तरीके से बनाएंगे। वो तो, तो आपको पैसे पता ही है, सबसे ऊपर जो टाइट जो हेडिंग सेक्शन होता है उसमें हम कॉल नंबर लिखते हैं, वो भी पेंसिल से लिखना ज़रूरी होता है। हालांकि ए सी आर में इसका कोई जिक्र नहीं, लेकिन ट्रिपल सी की बात करें तो कॉल नंबर हमेशा पेंसिल से लिखा जाता है, क्योंकि ये ट्रिपल सी रंगानाथन जी द्वारा प्रदत्त है। और रंगानाथन जी का एक मत था कि जो कॉल नंबर है, जो वर्गांक है, वो व्यक्ति अपने सोच से बना, जिन जो टाइटल को जिस विषय का वो सोचता है उसी विषय के आधार पर बनाता है। तो पेंसिल से इसी कारण लिखा जाए ताकि उसको मिटाकर सही लिखा जाए। और उसके बाद यहाँ जस्ट नीचे राइटर का नाम लिखा जाए, लगे लिखा जाए तो उसके बाद उसका एडिटर वगैरह हो, लेकिन इसमें राइटर का ऑथर है नहीं तो हमने एडिटर के नाम लिख दिया, पहले सेरिस सरनेम आगे कर दिया और पीछे जब नाम है उसको कोष्टक में कर दिया, एंड फोल्डर कोष्टक में आपको एल डब्ल्यू जो भी उसका पूरा नाम लिखना है और उसके बाद कॉमा लगा के ई डी करना और अंडरलाइन का, अंडरलाइन का अर्थ होता है ये एडिटर है, और अंडरलाइन यदि नहीं करेंगे तो एडिशन बन जाएगा। और लास्ट में आपको फुल स्टॉप जरूर लगाना है। जो भी सूचना पूर्ण हो रही है उसके बाद फुल स्टॉप लगाता है और लगता है, और कंटिन्यू होते तो बीच में कॉमा भी लग जाता है।
और उसके बाद जैसे जस्ट नीचे टाइटल आता है, टाइटल लिख दिया पूरा, जैसा सवाल में दिया उस पूर्ण विराम। और उसके बाद सीरीज का नाम लिखते हैं, वो सीरीज का एडिटर हो तो वो लिखते हैं, लेकिन इस सवाल में वो सीरीज का नाम, एडिटर, सीरीज का कोई नहीं है। और उसके बाद एक ही चीज़ बचती है हमारे पास, एक्सेशन नंबर, वो हमने यहाँ लिख दिया। और इसमें पेज नंबर वगैरह का लिखने का जो ट्रिपल सी में कोई प्रावधान नहीं है। अब ये मेन एंट्री के बाद जस्ट मेन एंट्री के जो पीछे हम ट्रेसिंग करते हैं, ट्रेसिंग के लिए हमें जो कॉल नंबर होता है उसकी चेन प्रोसीजर यानी कि श्रृंखला प्रक्रिया हमें निकालनी पड़ती है, वाई का अलग इस तरीके से टुकड़ों टुकड़ों में। तो आप कोलन क्लास में वाई का जब वर्ग ढूंढेंगे, वाई किसके लिए, सोशियोलॉजी के लिए, और वाई ओ बी, तो ये जो आपके फेज रिलेशन में आ जाता है दशा संबंध में। अब ये दशा संबंध का मैं आपको बता देता हूँ। आप जो पेज नंबर आपके कोलन किताब के टू पॉइंट टू एट पे आपको ये चीज़ें मिल जाएगी। अब ये phase relation, intrafact and intra array और रिलेशन। अब ये आप ये देख रहे हैं जनरल बायस, कंपैरिजन, डिफरेंस और इन्फ्लुएंस, ये चार जो पांच है एक दशा संबंध है। अब इसमें अगर सामान्य है तो ए बी सी डी वगैरह ये आएंगे, अगर अंतर पक्ष है तो आपके जे के एल एम आएंगे, अंतर एरे है तो ये T U V W Y ये आए, इस तरीके आएंगे। इसके लिए मैंने एक अलग से वीडियो बना रखा है और, और आने वाले टाइम में इसका और गहन एक वीडियो में बना दूंगा। तो ये बी आया तो इसका मतलब बायस है, वो जनरल है, और अगर जनरल नहीं हो बायस होता तो ये इंट्राफैक्ट के आता है, यू आता, वो अलग अलग जो जैसा सवाल है जैसा टॉपिक पर निर्भर करता है। चलिए हम ऊपर चलते हैं। तो ये वाई ओ बी, अब मैंने जैसे आगे जो राइट के निशान लगा रखे तो ये इसमें जो एंट्रियाँ होते हैं वांछित कड़ी अवांछित कड़ी, तो, तो आप बहुत लंबा इसको बना सकते थे, लेकिन मैंने और भी इसको शॉर्ट बनाया जो चीज़। अब मैं वाई जीरो लगा सकता था, फिर, फिर वाई ओ बी लगा सकता था, तो मैंने सिर्फ Y O B inter phase relation कोष्टक में बायस जो भी हो, अगर वो आपको किताब में से देख के यहाँ से जैसे बी था तो मैंने बायस कर दिया, सी था अगर होता ये सी होता तो कंपैरिजन का बताता, जैसा सवाल में होता वैसे हमें लिखना पड़ता। अब मैंने वी अगला वी ओ बी स्मॉल और कैपिटल बी, तो इसका मतलब ये जो कंपैरिजन है सोशोलॉजी और गणित का है, यानी मैथमेटिक्स फॉर सोशोलॉजी या सोशोलॉजिस्ट कह सकते हैं, और फिर पीछे बायस कर दिया। उसके बाद वी ओ बी हम टू भी कर सकते तो और फिर कर सकते थे, लेकिन मैंने और भी शॉर्ट बना दिया Y O B B twenty eight, ताकि मैं ये हमारा जो चेन प्रोसीजर जितना छोटा होगा उतने हमारी जो एंट्रियाँ हैं वो आराम से बनेंगी। क्योंकि ये इस तरह के जो कार्ड होते हैं, ये जो कॉलम बने होते हैं वो परीक्षा में एक लिमिटेड होते हैं, तो उस तरह से हमें कौन से सवाल करने चाहिए कौन से नहीं, ये मैं एक बार पूरा समझा के आपको पूरा हल करके बताऊंगा कि सवाल किस तरह आते हैं और परीक्षा में कौन सा सवाल हमें अटेंड करना है और कौन सा सवाल हमें छोड़ना है। तो उसका भी जो सवाल का चयन भी एक महत्वपूर्ण भूमिका है, क्योंकि कई बार क्या होता है कि हम ऐसा सवाल चुन लेते हैं जिसमें एंट्रियाँ ज़्यादा होती है और बाद में हमें पता चलता है कि हमारी दो चार एंट्रियाँ रह गई, तो वो भी मैं आपको बताऊंगा। तो इसका ये अर्थ हो गया कंपैरिजन कॉम्प्लेक्स वेरिएबल फॉर सोशोलॉजिस्ट। और पूरा जब हम वर्गांक लिखेंगे लास्ट में तो इसका होगा एफ का मतलब हो जाएगा इन्वेस्टिगेटिंग। अब ये कोलन किताब के पेज नंबर 2.6 पे आप ये इसको ये चीज़ एफ मिल जाएगी। और फिर फिर वो सेम दोहराना कॉम्प्लेक्स वेरिएबल फॉर सोशोलॉजिस्ट, ये आपकी चेन प्रोसीजर होगी। अब इसी के आधार पर आपकी जो क्लास इंडेक्स एंट्री यानी वर्ग निर्देश जो प्रविष्टियाँ वो बनेगी। अब हम ये चीज़ें मैंने आपको समझा दी थी। अब इसी की हम ट्रेसिंग करेंगे। ट्रेसिंग में जो आपने ये जो चेन प्रोसीजर में आप जो चीज़ें बनाई ये उल्टी लिखनी, पहले ये इन्वेस्टिगेशन वाली ये लाइन लिखनी, फिर वही कॉम्प्लेक्स वेरिएबल वाली, यानी यहाँ से नीचे से ऊपर की ओर चलना है। वो सारी नीचे एज it उतार देनी, जैसे मैंने यहाँ पर उतारी, एक टाइटल लिखा पूर्ण विराम लगा दिया, पीछे दूसरा कॉम्प्लेक्स वेरिएबल फॉर सोशोलॉजी लिखा पूर्ण विराम लगा दिया, तीसरा जो टाइटल वहाँ से मैथमेटिक्स फॉर सोशोलॉजी बाई लिस्ट लिखा और पूर्ण विराम लगा दिया, और लास्ट था सोशोलॉजी। ये वहाँ से जो वर्गांक लिखे और पूर्ण विराम लगा दिया। उसके बाद इसमें क्या एंट्रियाँ हैं, वो है आपके एडिटर, एडिटर का नाम सेरिस डब्ल्यू ई फोलकर, वो एक बार लिख दिया और फिर एडिटर लगा के डॉट। और दूसरी बार क्या करेंगे, जो दूसरा जो एडिटर उसको पहले रखेंगे और पहले को बाद में, क्योंकि कुछ लोग होते पहले एडिटर को जानते हैं कुछ बाद वाले को, तो हमें दोनों को महत्व देना। इस तरीके से इस एडिटर की भी दो एंट्रियाँ बनेगी। अब हम ऊपर जो ये क्लास नंबर, जैसे पहला investigating complex variables for social, इसकी जो क्लास इंडेक्स इसका वर्ग एंट्री बनाएंगे। तो यहाँ जो कॉल नंबर है जो हम लिखते थे, लेकिन वर्ग निर्देशी एंट्री या क्लास इंडेक्स एंट्री में यहाँ जो भी चीज़ लिखेंगे वो सारे कैपिटल लेटर में लिखनी है। तो इन्वेस्टिगेटिंग कॉमा कॉम्प्लेक्स वेरिएबल जैसा ऊपर आपने जो ये ये जो ट्रेसिंग में लिखा वैसा का वैसा आपको लिखना है, और सोशोलॉजिस्ट जो भी था और पीछे पूर्ण विराम जरूर लगाना है। उसके बाद ये लाइन आपको याद करनी है, for the for documents in this class and its sub division see the classified part of the catalogue under the class number. ये आपकी जो कैटलॉग की जो किताब है, चाहे आप DLIS करें चाहे BLIS करें, दोनों में सवालों में लिखी हुई है, आप इसको याद कर लें। अब इसमें कौन सा अक्षर कैपिटल है कौन सा अक्षर स्मॉल है वो आपको लिख देना है और पूरा पूर्ण विराम लगाना। अब ये कॉल नंबर कौन से लिखने हैं, कॉल नंबर जो आपने इन्वेस्टिगेटिंग कॉम्प्लेक्स वेरिएबल्स में आप जो ने जो दिए या ये, ये वाले, यहाँ जो आपने जो ये वर्गांक दिए है ये कि ये आपको यहाँ पेंसिल से लिखने हैं। उसके बाद दूसरी जो इंडेक्स एंट्री है इसमें कॉम्प्लेक्स वेरिएबल्स फॉर सोशोलॉजी ये लिखनी है आपको दूसरी एंट्री में, complex variable social for sociology, और उसके बाद पूर्ण विराम लगाना, उसके बाद फॉर डॉक्यूमेंट ये पूरा नहीं लिखना है, ये इतना लिख के डॉट डॉट करके लास्ट में क्लास नंबर, और फिर इसके जो भी जो वाई ओ बी टू एट जो भी आपकी आपने चेन प्रोसीजर में इसका वर्गांक दिया है वो आपको लिखना है इस तरीके से। और तीसरी भी है मैथमेटिक्स फॉर सोशोलॉजी, इसमें भी ये वर्गांक आप इसी तरीके से लिखना है। और चौथी जो सोशोलॉजी, ये जो ऊपर के जो आपने चेन प्रोसीजर में वो वर्गांक निकाला उसका लिखना है। उसके बाद क्या बचता है इस जो इस आपके ट्रेसिंग में ये एडिटर थे, इनकी एडिटर की एंट्री जो लिखनी है।
इसमें दो ही एडिटर है, पहला सेरिस डब्ल्यू ई फोलोफर एल डब्ल्यू, पीछे कोमा लगा के ई डी लगा के डॉट लगाना। ई डी का मतलब ये एडिटर थे। और उसके बाद यहाँ इसका टाइटल लिखना। यदि अगर लेखक का नाम होता तो यहाँ टाइटल से पहले लेखक का नाम आता और ये टाइटल आ जाता उसके बाद, और बाद में पूर्ण विराम। और उसके बाद इस किताब का जो भी टाइटल है, जो जो कॉल नंबर, जो किताब जो सवाल में है वो लिखना, पूरा पूरा का पूरा लिखना। और उसके बाद दूसरा जो कोलैबोरेटर है उसका भी एंट्री, और सेम तरीके से आप यहाँ टाइटल और सेम तरीके से यहाँ कॉल नंबर। तो यहाँ कॉल नंबर आपको इस पूरी जो ट्रिपल सी में पेंसिल से ही लिखने हैं और परीक्षा को पेंसिल साथ ले जानी है। तो इस तरीके से ये हमें एंट्री करनी है। अभी आप एंट्री यहाँ ये मैंने single entry, double double author, triple author, और अभी जो एंट्री मैं करा रहा हूँ इसमें ऑथर नहीं है और एडिटर ही है। और एक ये भी नई चीज़ आपको मैंने बता दी कि ये जो अगर आपके ये जो फेज रिलेशन का भी अगर सवाल आ जाए तो आप इसको आराम से कर सकते हो। और मुझे उम्मीद है आपको सवाल समझ में आ गया। और इस तरह का जो सवाल है आपको अगर आता आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। और अगले वीडियो में मिलता हूँ, तब तक के लिए धन्यवाद।